नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप लोग? मैं उर्मिला आज फिर आपके लिए एक बहुत ही यूज़फुल video लेकर आई हूँ। और ये video है difference between में एंड मैं। में एंड मैं मीन्स In and I. तो चलिए देखते हैं क्या अंतर है दोनों में। तो मैं का प्रयोग अपने लिए means I and myself के लिए किया जाता है। मैं मीन्स होता है आई या फिर my self. For example, जैसे मैं सुंदर लड़की हूँ, I am a beautiful girl. इसी तरह में, में का प्रयोग अंदर के लिए किया जाता है, इन के लिए। में मीन्स होता है inside, something inside. For example, टोकरी में फूल रखे हैं। The flowers are placed in the basket. हम इसे इस तरह भी समझ सकते हैं कि में, में में एक ही मात्रा आती है, अपसाइड सिंगल लाइन, जैसे कि आप इधर देख रहे हैं, इधर ए, ए की मात्रा आती है और मैं, मैं में ए की मात्रा आती है और ए साउंड आता है, मीन्स डबल लाइन, ए, मैं। तो चलो हम इनके अंतर या डिफरेंसेस को मे एंड मैं में कहाँ यूज़ होता है या इसका प्रयोग किया जाता है, कुछ एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे फर्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं हम, मैं एक लड़का हूँ। एक चीज और ध्यान रखिएगा कि मैं अगर एंड में, किसी सेंटेंस के एंड में हूँ आता है, ये हूँ आएगा अगर सपोज, तो उस सेंटेंस के स्टार्टिंग में ऑलवेज मैं का यूज होगा, आई। ये आप पहचानने के लिए एक अच्छी ट्रिक है कि एंड में अगर हूँ है किसी भी सेंटेंस के तो स्टार्टिंग में आप मैं लिखिएगा, ए मात्रा। जैसे मैं एक लड़का हूँ, I am a boy. Next देखते हैं, बस्ते में किताबें रखी हैं। Books are kept in the bag.
मैं एक अध्यापिका हूँ। जैसे यहाँ पे भी आप देखेंगे हूँ आया है एंड में सेंटेंस के, तो स्टार्टिंग में हमने फिल इन द ब्लैंक्स में क्या लगाया है, मैं, मैं का यूज हुआ है। इसी तरह गिलास में पानी है, water is in the glass. इसी तरह नेक्स्ट देखते हैं, कमरे में बच्चे पढ़ रहे हैं, Children are studying in the room. और एक और चीज है मैं को पहचानने के लिए कि अगर सेंटेंस के एंड में इस तरह से जाऊंगा, करूंगा, गा वाला साउंड आता है तो भी सेंटेंस के स्टार्टिंग में ऑलवेज मैं आएगा, आई वाला। जैसे मैं आज बाजार जाऊंगा, I will go to the market today. Next है, अलमारी में कपड़े रखे हैं, the clothes are kept in the cupboard. अलमारी मीन्स कबर्ड। इसी तरह नेक्स्ट देखते हैं, मैं खाना खाता हूँ। तो देखिए सेंटेंस के एंड में हूँ आया है तो फिल इन द ब्लैंक्स में क्या आएगा, मैं, I am eating food. Next, मेरे घर में दो कमरे हैं, there are two rooms in my house. Next, मैं अपनी नानी के साथ रहता हूँ। यहाँ पे भी देखिए मैं के साथ एंड में सेंटेंस के हूँ आया है तो फिल इन द ब्लैंक्स में क्या आएगा, मैं। तो ऑलवेज पहचानने के लिए अगर सेंटेंस के एंड में हूँ है या फिर गा है, खाऊंगा, करूंगा, जाऊंगा, like this end of the sentence, तो ऑलवेज इन सेंटेंस के स्टार्टिंग में मैं का यूज होगा, आई का। तो जैसे मैं अपनी नानी के साथ रहता हूँ means I live with my grandma और ग्रैंड मदर, नानी means maternal grand mother. Next देखते हैं, मैं अपनी माँ के साथ बाजार जाऊंगा। देखिए यहाँ पे जाऊंगा आया है तो सेंटेंस के स्टार्टिंग में क्या आएगा, मैं। I will go to the market with my mother. जैसे मछली जल में रहती है, fish lives in the water. In के लिए, इन साइड के लिए आएगा तो में यूज होगा। अब नेक्स्ट, मैं रस्सी कूद रही हूँ। फिर से देखिए एंड में सेंटेंस के हूँ आया है तो स्टार्टिंग में सेंटेंस के क्या आएगा, मैं। I am skipping the rope.
फिर नेक्स्ट देखते हैं, जैसे आसमान में तारे चमकते हैं। तारे means stars. Stars shine in the sky. आसमान मीन्स स्काई। तो यहाँ पे क्या आएगा? इन का यूज हुआ है तो में। आसमान में तारे चमकते हैं। फिर एक देखिए, मैं तीसरी कक्षा में पढ़ता हूँ। फिर से देखिए यहाँ सेंटेंस के एंड में हूँ आया है तो सेंटेंस के स्टार्टिंग में क्या आएगा? मैं, I. I am studying in class three. Next देखते हैं, मैं अपने घर में बैठकर पढ़ाई कर रहा हूँ। ये इसमें मैं और मैं दोनों का यूज हुआ है तो आप देखिए, लेकिन यहाँ एंड में सेंटेंस के हूँ आया है तो सेंटेंस के स्टार्टिंग में मैं का यूज होगा। तो I am studying in my home. मैंने अपने बस्ते में किताब रखी है। यहाँ पे जैसे मैंने कंबाइंड वर्ड है, बट हमेशा ने के साथ मैंने नहीं बोलेंगे, मैंने मीन्स I. अपने बस्ते में किताब रखी है means I have kept the book in my bag. Next देखते हैं, आज मैं अपनी स्कूल बस में ही सो गया था। तो क्या होगा? Today I slept in my school bus. जैसे नेक्स्ट देखते हैं, खेतों में अच्छी फसल उगी है means good crop has grown in the field. खेत मीन्स फार्म या फील्ड। नेक्स्ट, मैं वार्षिक परीक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त करूंगा। देखिए इसमें करूंगा, जाऊंगा, इस टाइप का वर्ड आया तो सेंटेंस के स्टार्टिंग में फिल इन द ब्लैंक्स में मैं का यूज होगा, आई का। I will get first place in annual exam. Next, कल मैं भारत जा रहा हूँ means tomorrow I am going to India. Next देखते हैं, मेरे दोस्त के घर में एक बिल्ली है means my friend has a cat at home. Next, सभा में श्रोतागण पहुंच चुके हैं means the audience has reached the meeting. Next example देखते हैं, छुट्टी के दिन मैं अपनी मनपसंद फिल्म देखता हूँ। देखिए फिर एंड में हूँ आया तो फिल इन द ब्लैंक्स में क्या आएगा? मैं। Means on holiday I watch my favourite movie.
नेक्स्ट, मैं हमेशा कक्षा में उपस्थित रहता हूँ। Means I am always present in class. Next देखते हैं, बाजार में बहुत भीड़ है। Means the market is very crowded. Next, मैं आज शाम को क्रिकेट खेलूंगा। देखिए फिर से गा वाला साउंड आया ना, स्टार्टिंग में फिल इन द ब्लैंक्स में आएगा मैं, बिकॉज ये they are talking about myself, I. मैं आज शाम को क्रिकेट खेलूंगा means I will play cricket this evening. Next example देखो, कक्षा में दो पंखे लगे हैं। Means the class has two fans. Next example देखो, मेरे मामा की शादी में सबको मजा आया। मेरे मामा की शादी में सबको मजा आया, यहाँ पे इन आएगा। Everyone enjoyed in my maternal uncle's wedding. Mama means maternal uncle, your mother's brother. Next example देखते हैं, मैं अपने बड़ों को प्रणाम करता हूँ। प्रणाम करना मीन्स सैल्यूट करना या रिस्पेक्ट देना। तो हूँ आया है तो फिल इन द ब्लैंक्स में आप क्या लिखेंगे? मैं, means I salute my elders. Next example देखो, मैंने, मैंने कहा ना जब ज्वाइनिंग में ने के साथ कोई वो आएगा वर्ड, मैंने वर्ड हमेशा बनेगा, मैं नहीं मैं, आए, मैंने मीन्स आए। मैंने अपने हाथ धो लिए हैं, means I have washed my hands. Next example देखो, मेरा मित्र अमेरिका में रहता है, means my friend lives in America. Next example देखो, मैं एक चिकित्सक हूँ, means I am a doctor. जिससे दूसरे एग्जाम्पल देखते हैं, कचरा पेटी में कचरा है, means garbage is in the dustbin. Next, कटोरी में सूप है, the soup is in the bowl.
नेक्स्ट एग्जाम्पल, बिल्ली बक्से में है। The cat is in the box. तो ये थे कुछ examples और I hope बच्चों आप लोगों को difference between may and मैं को समझने में इजी रहेगा। आप ये कुछ examples देख करके आप समझ सकते हैं और एग्ज़ाम में आपको इससे बहुत हेल्प मिलेगी। इसी के साथ अब मैं नेक्स्ट video में मिलूंगी, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।